प्रदेश में भरती परिक्षाओं के पेपर लीक होने के बाद अब परिक्षा का आयोजन कराना बड़ी चुनोती मन गया है दरसल पेपर लीक जैसी समस्या को रोकने के लिए बोर्ट क्या-क्या कदम उठा रहा है किस तरीके से फिर पॉलिसी के तायद परिक्षा का आयोजन कराने की कोशिश रहेगी इन सभी मुद्दों पर करमचारी चैन बोर्ट के अद्देक्ष हरी परिक्षाओं शर्मा ने बात की जी मीडिया समादाता शशी मोहंद अभी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जिसमें 11,30,000 से जादा अब्यर्थी बैठेंगे वो परिक्षा सिर पर है जनवरी के पहले सब्ता में होने वाले परिक्षा की कैसी तैयारिया है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ है करमचारी चैन बोड के अद्ध्ष हरी परिक्षाओं शर्मा जी उनसे बात करते है परिक्षा कराना इसलिए कठिन हो गया है क्योंकि पर्चे लीक होते जा रहे हैं इसलिए दिनों सेकंड ग्रेड का लीक हुआ उससे पहले भी पर्चे लीक हुए रीट का पर्चा लीक हुआ और अभ्यर्तियों के साथ ऐसी संस्थाओं की भी साख दाग पर लग जाती है आप किस तरीके से इस परिक्षा का आयोजन की तेयारी है निश्यत रूप से यदि किसी भी बर्ची एजन्सी की परिक्षा का पेपर लीक होता है तो निश्यत रूप से सभी संस्थाओं पे उसका नकारात्मत प्रभाव पड़ता है हमने अभी तक करीब 78 पेपर करवाए हैं 77 पेपर में किसी प्रकार की कोई समझे नहीं आई एक वन रक्षक का पेपर ऐसा था एक पारी का जिसमें से एक सेंटर से कड़बड़ी होने की संभावना हुई और जहां से कुछ क्यूस्टन्स के आंसर वाटसप पे भेजे गए यदिपी वो चार और पांच अभियर्तियों के पास ही पहुँचे थे लेकिन इसके बावजूद भी बोर्ड की निस्पक्सता को बनाए रखने के लिए हमने उस प्रिक्षा के पेपर को निरस्ट कर दिया और वो दुबारा हमने सहकुसल 11 दिसंबर को आईजित कर वाली अभियर्तियों के लिए दोई है कि हर सुरत में हम ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि प्रिक्षा पूंत या सुरक्षित हो निस्पक्स हो पारदर्शी हो और मैं विश्वास सभी को दिलाता हूँ कि हम प्रिक्षा में जितने भी सुरक्षा प्रबंद के मापदंड है और जितने भी एतियाती कदम है वो पूरे सुनिश्चित करने जा रहे हैं इसलिए लोग अफ़ाण के नहीं आये किसी माफ्याओं के या किसी बदमासuw के बैकाओं में ठक और बेइमानों के बैकाओं में नहीं आये प्रिक्षा पूर्ण तया निस्पक्स होगी इमानदारी के साथ संपन होगी ये इसमें पूर्ण ब्रोसा रखे अब तक जिस प्रंप्राओं का हमने जो इस्तापित किये उनका पालना हम दर्ड़ता के साथ सुनिशित करेंगे और निशित रूप से मुझे ब्रोसा है कि हम इसमें काम्याब होंगे और अब्यरतियों के लिए है कि वो ऐसी गलत तत्तू के हाथों में उनकी अफ़ाउं से सावदान रखे और गलत तत्तू के बैकावे में नहीं आएं तो ये हैं हरी पुशार शर्मा जो कह रहे हैं कि अब्यरतियों को खुद भी सावचेत रहना होगा जो गलत अनफेर मींस से परीक्षा पास कराने का जहासा देने वाले लोग हैं उनके चंगूल से दूर रहना होगा और खुद अब्यरतियों को ये आश्वस्त भी कर रहे हैं कि परीक्षा में पूरी पारदर्शिता बरती जाएगी और पूरी तरीके से समुचिस संसादनों से फूल पूर्प तरीके से परीक्षा उजित कराएगी कैमरापरसन राहूल सिंग के साथ शशी मोहन, जी मीडिया, जैपूर